हम बात कर रहे हैं RVNL की आज की दिन की बात करें तो RVNL में फिलाल हमको 3% के उपर का अफसाइट देखने के लिए मिल रहा है देख सकते हैं इस टॉक जो है 388.20 पैसे पर फिलाल जो है ट्रेड होता नजर आ रहा है गिरावट के बाद स्टॉक बांजबेक वा था और 360 के लेवल को ब्रेक आट किया था हमने डिसकस किया था कि इस बांजबेक के साथ स्टॉक 380 के भी लेवल को ब्रेक आट कर सकता है और 400 टक के तारगेट को हमने डिसकस किया था देख सकते 392-394 तक का जंप स्टॉक ने दिखाया वहां से अगेन छोटी मोटी गिरावट के साथ फिलाल ट्रेड हो था नजर आ रहा है अब नीचे की ओर 380 इसका तगड़ा सपोर्ट रहने वाला है तगड़े सपोर्ट के तोर पर काम करेगा 380 का लेवल लगाता अब ट्र पर ले इस टॉक ने रिजेक्शन लेकर गिरावट डिकाई थी इस लेवल का भी ब्रेक आट हो सकता है इमिडेट टार्गेट रहेगा अपना 400 का लेवल जिसके आसपास फिलाल स्टॉक हमको नजर आ रहा है 400 का लेवल इसको ब्रेक आट कर गया तो नेक्स तार्गेट यह इसका हाई 420 का लेवल और इस बांस बेक के साथ इस हाई को भी ब्रेक आट कर सकता है क्यूंकि अगर इसका ओहर ओल चार्ट पैटन पे नजर दाले आरवी एनल के तो हम देख सकते हैं गिरावट के बाद लगातार तेजी में और वैसे भी स्टॉक हमको कंटिनियूसली रे रेकार्ट के बाद अगला तारगेट 430 और 440 तक के तारगेट आप आरवी एनल में देखने के लिए मिल सकते हैं यहां तक का जम्प आरवी एनल हमको दिखा सकता है 440 तक का वीडियो एजूकेशन परपस के लिए कोई बाइसल या होल्ड की सला नहीं अगर आप टिमेट आपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दीगई लिंक से कर सकते हो